संख्या रेखा पर बिंदू को 8 पर ले जाएं यहां मारे पास यह बिंदू है और हमें इसे 8 पर ले जाना है और यह बिंदू 0 पर है और हम देख सकते हैं कि इसके अगला वाला जो बिंदू है वो दर्शाता है 2 को इसका मतलब हुआ कि हमारे संख्या रेखा का यह हिस्सा ज और ये वाला चिन्न होगा 6 और ये होगा 8 के बराबर. तो चलिए हम अपने इस बिंदू को 8 पर ले जाते हैं. ये आगया 2 पे, ये 4 पे, ये 6 पे और ये 8 पर. चलिए इसको जाच लेते हैं. जी हाँ, ये सही है. और हम यहां से इसे ऐसे भी समझ सकते थे. अगर हमारा एक हिस्सा दो मात्रक को दर्शाता है, तो कितने हिस्से 8 को दर्शाएंगे? तो इसका मतलब हुआ कि चार हिस्से दर्शाएंगे 8 को. चलिए अगला प्रिशन हल करते हैं. अब यहां पर हमें अपनी संख्या रेखा पर बिंदू को 48 पढ़ ले जाना है. और यहां पर एक हिस्सा दर्शाता है 8 की दूरी को. इसका मतलब हुआ कि ये वाला जो हिस्सा है ये भी 8 के बराबर होगा. और ये निशान 16 को दर्शाएगा. और इसी तरह से ये वाला निशान दर्शाएगा. अगर मैं 16 में 8 जोड़ देती हूँ. मतलब 24. फिर उसके बाद 24 में अगर हम 8 जोड़ दे. तो ये हो जाएगा 32 और 32 के बाद ये वाला हिस्सा होगा 40 और ये होगा 48. या फिर हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि अगर एक हिस्सा 8 को दर्शाएगे. इसका मतलब हुआ कि अगर हम यहाँ पर 6 हिस्से ले ले. एक हिस्सा 8 को दर्शाएगे. तो 6 हिस्से 6 गुड़ा 8 यानि की 48 को दर्शाएगे. तो चलिए अब हम इस बिंदू को छटे स्थान पर ले जाते हैं एक, तो, तीन, चार, पांच, छे और इसे आप चाते तो दूसरे तरीके से भी कर सकते थे आठ, आठ, सोलह, आठ, चौबिस, आठ, बतिस, आठ, चालिस और आठ, अड़, तालिस की तरीके से चलिए से जाचते हैं, जी हाँ, ये सही है, अगला प्रशन देखते हैं संख्यारेखा पर बिंदू को बारह पढ़ ले जाए, यहाँ पर एक हिस्सा तीन को दर्शाता है तो ये वाला जो निशान है, यहाँ पर हम छे पे आएंगे, यहाँ से बारह पे तो ये वाला जो चिन है, ये बारह को दर्शाएगा, चले देखते हैं, तीन, छे, नौ और बारह इसकी जाच कर लेते हैं? जी हाँ, ये बिल्कुल सही है तो मैं उमीद कर रही हूँ कि आप समझ पा रहे होंगे कि हम किस तरह से यहाँ पर संख्याओं को संख्यारिखा पर दिखा रहे हैं